आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन हमें दे रखा है I dash read a very interesting story now. चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं, पहला है इज रीडिंग, दूसरा है एम रीडिंग, थर्ड है read and last is will read. देखिए पर्टिकुलरली कोई पर्सन क्या कर रहा है, स्टोरी को पढ़ रहा है नाउ। नाउ का मतलब क्या है, सेंटेंस प्रेजेंट में है, प्रेजेंट में है और कंटिन्यूअस में है, यानी प्रेजेंट काम लगातार चल रहा है और अभी तक वो चल रहा है तो कंटिन्यूअस में वो सेंटेंस हैगा। तो इसमें हम फ्यूचर रिप्रेजेंट तो नहीं कर सकते, यानी फ्यूचर, यानी फ्यूचर के लिए हम ये कह सकते हैं विल का इस्तेमाल तो हम नहीं कर सकते क्योंकि बात अभी की हो रही है, नाउ की हो रही है। तो हमारा डी ऑप्शन तो ये वाला आंसर नहीं होना चाहिए क्योंकि इसमें विल का इस्तेमाल हो रहा है। अब बात यहाँ पे आई की भी हो रही है। अब आई, आई के साथ हमेशा जो इस्तेमाल होता है वो होता है एम। आई के साथ हमेशा एम इस्तेमाल होता है और लगातार क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो हमारी जो वर्ब होगी उसके साथ आई एन जी आएगा, तो यहाँ पे जो आना चाहिए वो आना चाहिए आई एम रीडिंग। ये पर्टिकुलरली क्या आना चाहिए, यहाँ पे सेंटेंस आना चाहिए। तो अगर मैं अपने ऑप्शन देखता हूँ, पहला है आई इज रीडिंग, देखिए यहाँ से तो कोई सीक्वेंस बनी ही नहीं रहा तो ये तो आंसर नहीं होगा। दूसरा है एम रीडिंग, ये हमारा आंसर हो सकता है क्योंकि यहाँ से लगातार क्या, ये क्या है, एक प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है, तो ये हमारा राइट आंसर हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है रीड, अगेन रीड भी हमारा आंसर नहीं होगा। सो हमारा राइट आंसर है option number B, that is I am reading. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।